भाई साहब कभी कभी मेरे दोस्त मिलते हैं, मुझसे पूछते हैं कि यार तू अपनी वीडियो में गाली देता भी है या नहीं, तो साला मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कि मैंने किसी वीडियो में गाली दी ही है कि नहीं दी है, क्योंकि कभी कभी ऐसी वीडियो ऐसी मूवी रिलीज हो जाती है जिसमें मैं इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाता हूँ, वहाँ कुछ भी बक देता हूँ, गाली वगैरह जो भी मेरे मुंह से निकले मैं भाई साहब बोल देता हूँ। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि मेरी वीडियो देखने से पहले भाई साहब कान में ईयरफोन लगा के बैठा करो, कोई ज़रूरी नहीं होता है कि मैं उस वीडियो में अच्छे तरीके से बोलूँ और उस वीडियो में अच्छे से बिहेव करूँ। लेकिन आज जो मैटर है वो सेम मैटर है भाई साहब, मेरे मुँह से क्या निकलेगा मुझे पता नहीं, तो फिर अपना संभाल के रखना, पापा से दूर होके ये वीडियो देखना, उसे अपने आप में मैं कंट्रोल रखने की कोशिश करूँगा। अब देखो क्रैक मूवी का जब ट्रेलर आया था तो उसी समय ये पता चल गया था कि जो विद्युत जामवाल का करेक्टर है वो एक छपरी वाला करेक्टर है। तो भाई साहब तुम मूवी देखने जा रहे हो तो भाई साहब उसी तरीके से विद्युत जामवाल के करेक्टर को एक्सेप्ट करके ही ये मूवी देखना। अब भाई साहब यहाँ क्या होता है कि एक छपरी बंदा इस तरीके से सक्सेस एक स्पोर्ट्समैन होता है जो कि इतने अच्छे तरीके से एक्शन, इतने अच्छे तरीके से बाइक स्टैंड, कार चीज़ें और फिर एक्शन, मारपीट, लड़ाई अच्छे से करता है। तो भाई साहब ये चीज़ें ऑडियंस, रिव्यूअर सब एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं कि ये बंदा ऐसा कर सकता है, एक छपरी इंसान ऐसा करता है। यार छपरी ही ऐसा चीज़ें करते हैं, एक अच्छा प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर इंजीनियर ये सब नहीं कर पाएगा। जो कि तुम लोग भाई इस बात को मानो। अगर तुम लोगों को ये मूवी बिल्कुल जमी नहीं है तो भाई साहब तुम लोगों को कोई भी एक्शन मूवी नहीं जमने वाली है। जिस तरीके से तुम लोग टाइगर श्रॉफ की मूवी को एक्सेप्ट नहीं करते। वही गणपत मूवी में देखा जाए तो भाई साहब वो मूवी बेकार थी, वो मूवी बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, हर एक तरीके से ट्रोल होना था उसको, वो हुई भी थी। लेकिन ये क्रैक मूवी उस तरीके से नहीं है जिस तरीके से मैं लोगों का रिव्यू देख रहा हूँ। तो इस तरीके से। लेकिन और बात करी जाए नोरा फतेही और फिर एमी जैक्सन की, वो लोग भाई साहब हर जगह डिसअपॉइंट करते हैं, मैं मानता हूँ। लेकिन विद्युत जामवाल का जो छपरी करेक्टर है वो हर जगह से भाई साहब जस्टिफाई करता है, इसको तुम लोग एक्सेप्ट करो छपरी लोग। तो भाई तुम लोग ये चीज़ें समझो। और एक्टिंग के रूप में जो ये छपरी का एक्टिंग कर रहे हैं विद्युत जामवाल, वो हंड्रेड परसेंट भाई जस्टिफाई है। कहीं भी उन्होंने ये नहीं दिखाया कि मैं विद्युत जामवाल हूँ, मैं एक छपरी हूँ। पूरे हर एक फिल्म में उन्होंने इसका एक अच्छा सा वो अपना स्किल दिखाई है, जो कि तुम लोग समझ पा रहे होगे कि ये पूरा मूवी में छपरी ही इंसान है। और कहानी की बात करें, कहानी भी अच्छी है, स्क्विड गेम जैसी है, तो फिर तुमको कहानी भी पूरे तरीके से अच्छी लगेगी, अच्छी लगनी भी चाहिए। और हर मूवी का कंपेयर करके कूल बनने के कोशिश जो करते हैं रिव्यूअर भाई साहब अभी भी कर रहे हैं, तो भाई तुम लोग समझो इस बात को और ये मूवी तुम लोग देखो, मस्त इंटरटेन हो गए। एक एक्शन का भाई नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने की कोशिश करिए विद्युत जामवाल ने, तो भाई साहब इसको पूरा एंजॉय करो जाके, इन सबको बोलने दो जो बोलना है। तो अपने को यही बोलना था बस। मिलते हैं नेक्स्ट video mein. वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, बातें पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा तो भाई साहब इस वीडियो को सब्सक्राइब कर देना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय।